अस्सलामों आलेकुम मैं जुलेखा अर्फाथ जुलेखास किचिन से तो चलिए आज हम बनाते हैं बहतरीन बढ़ियासी डिश जिसका नाम है चीज चिकिन फहीटा सैन्विच बहुत ही मज़ेदार जट पढ़ घर के हाजर मसालों से बन जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं साधारन याने ओर्डिनरी इंग्रीडियन से एक्स्ट्रा ओर्डिनरी फहीटा बनाते हैं सैन्विच आज का चलिए एक फ्राइपन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और एक से दो टेबल स्पून जितना मक्कन यानिके बटर डाल दीजिए दो चुरी चैके चमाच पार इकटा हुआ लसन भी दाल दीजिए यहां पर मैंने 200 गराम चिकन ली है बोनले से थाई पोशन है आप चाहे ब्रेस पोशन ले सकते हैं चिकन का और मैंने ऐसे पतले-पतले लंबे-लंबे पीस किया और चर्वी निकाल ली है दो-तीन पान इसे धो के निता ने 10-15 मिनि तक बार-बार चलाते हुए फास्ट आज पर भून लीजिए जब भून ले तो यह जो चिकन स्ट्रिप्स हमने काट कर रखी है यह सारी डाल दीजिए बिसमिलयरह पने रेम बोल कर इसे फास्ट आज पर बार-बार चलाते हुए चिकन को एक मिनिट तक फ्राय कर लीजिए जब एक मिनुट हो जाए तो यहां पर नम्मक में दाल देती हूँ, चुटकी बर 1-4 छोड़ चाय का चमच तक रीविट होगा, लेकिन आप स्वाद अनुसार दाल सकते हैं, इसे एक बार फिरसे में चला लेती हूँ, इसमें दाल दीजिए 2 छोड़ चाय का चमच, कर्शमीर पॉद अच्छे से मिक्स कर लीजिए, एक चुड़ चाय का चमच निमो का रज भी दाल दीजिए, अपने स्वाद अनुसार भी दाल सकते हैं, उसे भी डाल कर मिक्स कर लीजिए, पर इसे फास आच पर तब तक फ्राइ कीजिए मसालों को जब तक तेल नहीं छुट जाता, जब तेल छुटने लगे, पनफोत या आधा कप पानी डाल दीजिए, मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ, और इसमें हलका उबाला जाने दीजिए, उबाला जाए, तो सुलाज करके ठाक कर तब तक पकाएं, जब तक चिकन नहीं गल जाती और पानी पूरी तरीके से ट्र यहाँ पर मैं डाल देती हूँ, टमाटर सॉस तकरीबन डेट टेबल पूंचितना, इसे भी डाल कर मिक्स कर लीजिए, चुला कर दीजिए, मीडियम आच और इसमें उबाला जाने दीजिए, अब जब उबाल आ जाए, तो यहाँ पर मैंने तीन टाइप की सिमला मिर्च, पतली पतली लंबी-लंबी काटके रखी है, बड़ी थी सिमला मिर्च, तो मैंने आधी-ाधी लियो, और एक मीडियम साइज की प्यास को मैंने लंबा-लंबा काटा है, तो जब उबाल आ जाए, तो यह सारी सबजियां दाल दीजिए, और इसे बार-बार चलाते हुए, आध दो-तीन मिनिट तक मीडियम आज पर पका लीजिएगा, बेशक कोई बात नहीं, अब जब आप मिक्स कर लेए, तब चुटकी बर नम्मक और चुटकी बर काली मिर्चो का पौडर दाल दीजिए, उसे भी चलाकर मिक्स कर लीजिएगा, आप देख रहे हैं, मैं स्लो और मिक्स ले रही हूँ, मॉस्रेल और शेडार मिक्स है, यह तकरीबन आदा कब थी, मैं और उपर से डाल रहे हूँ है, तोटले आपके उपर आपने जितनी चीज डालनी है, डालिए, मैं मेरे हिसाब से डाल रही हूँ, और मैं दो मिक्स डाल रही हूँ, आप कोई भी एक त ठाकिएगा मत, साइट पर रहने दीजिए, ये ब्रेड है, मैंने लंबा वाला ब्रेड लिया है, कोई भी तरीके का ब्रेड ले सकते हैं, उलट पलट करते हुए, दोनों साइट पर इसके मखन लगा लीजिए, और टोस्ट करने के लिए एक तवा ले लीजिए, और इसे इस साइट पे लगा दीजिए, सबसे फेले तो टमांटर सॉस, कैच्प यानिके, और उसी के उपर लगा दीजिए, मायोनीज, और जो हमने घर्मा गर्म हमारी सबजी है, वो साइट पर रखीए, वो लगा दीजिए इसके उपर ऐसे, बड़िया से, क्योंकि बहुत अच्छे स लगा कर बंद करदी जिए और ये बन गए बडियासा हमारा चिकन फाहिटा सानविच रेड़ी है सर्फ करने के लिए बडियासा गर्मा गरम इसे तरीके से डिफरेंट स्टाइल के मैंने बर्गर्र्स और सान्विजे ज़ और ऐस बनाए हैं मेरे चैनल पर अपलोड किये आप लोगों के लिए सारे लिंक दिस्क्रिप्शन चेक कर लिजेगा तो हैना मज़ेदार रेसिपी आज की अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्षिन में जरू शेयर कीजिएगा मुझे आपके कमेंस पर लिए बहुत अच्छ लगते हैं रेसिपी अच्छ लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को उससे साथ अच्छ लग Sब साथ प्यानाज़ मेचे लगते हैं video में स्टेग環 रेसिपी।